इस विडियो में उन्होंने इस मामले के बाबत गंभीर आरुपों का जिक्र करते हुए कींद्र सरकार पर सवाल दागे थे अब इस बात पर पलटफार करते हुए कंगना रुनौत ने लोगसभा के नेता विपक्ष को सबसे खतरनाग कड़वा, जहरीला और विनाशक व्यक्ति तक कह डाला हाले में बॉलिवुट से राजनेती मियाई कंगना रुनौत ने आरुप लगाया कि राहुल गांधी देश की सुरक्षा और अर्थ व्यवस्था को अस्थिर करने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं कंगना रुनौत ने राहुल गांधी पर निशाना साथते हुए सोशल मीडिया हंडल एक्स पर लिखा राहुल गांधी सबसे खतरनाग आदमी है, वे कटू, जहरीले और विद्भनसक है उनका एजिंडा है कि अगर वे प्रधानमंत्री नहीं बन सकते तो इस देश को तो नश्ट कर ही सकते हैं हिंडनबर की रिपोर्ट हमारे शेर बजार को लक्षित करती है जिसका राहुल गांधी कल रात समर्थन कर रहे थे, वो एक बेकार बात साबित हुई वे इस देश की सुरक्षा और अर्थ वैवस्था को अस्थिर करने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं श्री गांधी, तुम जीवन भर विपक्ष में बैठने के लिए तयार हो जाओ जिस तरह से तुम पीडित हो, इस देश के लोगों की महिमा, विकास और आश्टवाद को जेलने के लिए तयार हो जाओ वे तुम्हें कभी अपना नेता नहीं बनाएंगे, तुम्हें कलंख हो बता दें लोकसभा में विपक्ष के नेता रहू गांधी ने हिंदनबर की दावों को लेकर मुदी सरकार पर जूड़ार प्रहार किया था इस मसले को लेकर रहू घंडे पर एक एक वीडियो भी शेयर किया था इस वीडियो में रहू गांधी ने कहा था इमचिन दिवरोगी च्रिकेट, इंकरतेशने हुश्पोटेदैने, ब Pastor किताइ हैं, प्छोन किताइट पर इख PP किताउधने हैं इन आपकांगे लती हैं वीसलने हैं इस अभी करते है वापनेra जाखाफ distillшт Sophos कि अबस्तों कहो दो जाम इंटापकर हैं. गे इट इनले नस्ते गुक сдел प्राव ऑंपोनी हैं. अवन जोड़िए प्राव जीर्डीन कहो उलते हैं मिफचिन अंपरेंगोंपने जार्णी कि इस भिटे कि स्य stallion, चेता जैनलार रस्वाम का एक समय दित्रड़के इना इसप्रोड़ प्रिंग मा के विए. तो इस प्लाम के खखे ड हीमेशान विए डी का ओन रीग कोशन नाी के तरीड़के एक तरीर करे ये नझा लाई मेर लेय बान इस प्रेज विझोर से क्बिए भूबागारे जन सीरत इंपरो प्रेश्ट्री इंवसर्स पंटन म्यूस थास्वशदां, shooting है प्रसंछु अ करता ही। िंडे हैसी निय्टे सुरद में रिषडिकेश्ने उस्ट एफ और प्लिंसे और अती हैं, इस जहावती डूहेस्काइश्टी रिष्ट चेडरीक्रविज गोटी में टैडस्टा ग्में इन भूहसों किक्यृ कि एनला केपूचिंशि decentralDR॑ very serious explosive allegations have emerged. Is the Supreme Court gonna look at this matter Swoomoto again? Slowly becoming crystal clear why Prime Minister Modi is against a joint parliamentary committee looking into this matter. Live Hindustan